दोस्तों, ये जो खुशी है ना, उसका कारण ये वाला हीटर है। We guard company का हीटर हमने ऑनलाइन परचेज़ कर लिया है और प्रोडक्ट का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में हमने डाल दिया है। दो रोड इसमें बेसिकली लगी हुई है तो 400 वाट और 800 वाट दोनों पे आप इसको यूज़ कर सकते हो। क्वार्ट्ज बेस्ड मटेरियल जो है उसको हीटिंग रोड को कवर किया गया उससे। और चलिए वीडियो को शुरुआत कर लेते हैं और देखते हैं हमारा एक्सपीरियंस इस हीटर के साथ कैसा रहा। हाँ जी दोस्तों, तो ये है वी गार्ड कंपनी का R S two Q T two thousand एक हीटर है। 800 वाट इसमें लिखी हुई है। बेसिकली दो रोड वाला ये हीटर है जिसमें एक वो अगर रोड आप यूज़ करते हो तो 400 वाट कंज्यूम करेगा और दूसरा करते हो 800 वाट। एक साल की वारंटी है इसकी, एडिशनल एक साल की आपको मिल जाती है पूरे हीटर की, तो मोटा मोटा दो साल की मिल जाती है। लेकिन जो जो दूसरा साल है उसमें बेसिकली आपको जो ट्यूब्स हैं उनकी वारंटी नहीं मिलती। अगर वो ख़राब होगी तो रिप्लेस करवानी पड़ेगी। पचास साठ रुपये की कॉस्ट होती है, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। और बॉक्सिंग यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आ, कुछ कुछ चीज़ें लिखी हुई है कि इलेक्ट्रिक Room Heater है, ये मॉडल नंबर 800 वाट का है, जुलाई 2021 का मैन्युफैक्चर है, जो एमआरपी इसका साढ़े पंद्रह सौ रुपये है और ऑफलाइन अगर ख़रीदेंगे तो इसको आपको ये बारह सौ रुपये के आसपास मिल जाएगा। ऑनलाइन आप ख़रीदते हैं तो लगभग बारह सौ से तेरह सौ रुपये के बीच में मिल जाएगा। और परचेज लिंक है जो इसके डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिए, आप ख़रीदना चाहो तो वहाँ से ख़रीद सकते हैं इसको। और ये कहाँ की कंपनी है सब कुछ डिटेल यहाँ पे दी हुई है। और बॉक्स में क्या मिलेगा, कोई यूज़र मैनुअल मिल जाएगा, एक एक हीटर और कुछ नहीं। और सबसे अच्छी चीज़ यहाँ पे मेड इन इंडिया ये प्रोडक्ट है, जो कि देख के काफ़ी खुशी होती है। इस साइड भी कुछ नहीं है बॉक्स के, और इस साइड भी भैया कुछ खास वाली चीज़ें दिख नहीं रही हैं। खोलते हैं इसको और देखते हैं क्या कुछ खास है इस हीटर में। दोस्तों बॉक्स हमने निकाल लिया तो बॉक्स में हमें एक हीटर मिला और साथ में यूज़र मैनुअल मिला है। और यूज़र मैनुअल में कुछ ज़्यादा चीज़ें नहीं है, बट जो मेरे को मोटा मोटा समझ आया मैं वो आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे ये जो है स्विच दिए हुए हैं ऑन ऑफ करने के सिंपल से स्विच हैं। आपको मैं पास से दिखाता हूँ ज़रा। ये इस तरीके के स्विच हैं, इसको आप ऑफ या ऑन कर सकते हैं और काफ़ी सॉलिड से स्विच लग रहे हैं ये। और यहाँ पे वी गार्ड की ब्रांडिंग है, एक एलईडी है यहाँ पे। एक ऑन करेंगे तो एक रोड ओपन ऑन होगी, दूसरा ऑन करते हैं, बेसिकली दोनों ऑन करते हैं तो 800 वाट कंज्यूम करेगा आपका और दोनों रोड जो है चल पड़ेंगी। फ्रंट से ये, और यहाँ पे लिखा हुआ कि भैया ये कवर ना करें, बेसिकली थोड़ा बहुत एयर का फ्लो है, जब हीटिंग है थोड़ी थोड़ी बाहर निकलती है यहाँ से। इस साइड से पकड़ने के लिए ये होल दिया हुआ है, यहाँ पे स्पेस दिया हुआ, मतलब बेसिकली इसको पकड़ के आप उठा सकते हैं दोनों साइड से जब ये आपको फिक्स करना हो। बैक साइड में कुछ भी नहीं है भैया, सिंपल सा मैकेनिज्म दिया हुआ है यहाँ पे। और यहाँ पे Room Heater वगैरह कुछ लिखा हुआ है और क्यूआर कोड है, उसकी हमें देखने की ज़रूरत नहीं है। ये एक वायर है, लगभग डेढ़ मीटर की ये वायर आपको मिल जाती है। और ये भैया प्लग है, प्लग कुछ इस तरीके का है, सॉलिड है, मतलब ऐसा नहीं लग रहा कि कहीं कोई क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ किया गया हो। ये वायर है भैया थ्री कोर वायर जो ये है। तो ठीक है, काम करते हैं, चलते हैं इसको रूम में लेके और ज़रा स्टार्ट करते हैं और फिर दिखाते हैं आपको इसका मैकेनिज्म कैसा है।
इसको मैं स्टार्ट करूँ ना हीटर को प्लग इन कर लिया है। उससे पहले एक चीज़ बता दूँ, इसमें एक सेफ्टी फीचर दिया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये एक बटन दिया हुआ है यहाँ पे। बेसिकली ये ज़मीन पे जब सीधा टिका होगा ना तभी ये चलेगा, अदरवाइज़ ये ऑन नहीं होगा। ये क्योंकि ज़मीन पे होने के बाद ये थोड़ा सा प्रेस हो जाता है और फिर ये ऑन हो जाता है। चलिए सबसे पहले इसी चीज़ को टेस्ट कर लेते हैं। प्लग ऑन कर दिया है, यहाँ पे लाइट आ गई है, लेकिन इसने कोई हीटिंग जो है ना मेरे को नहीं दिख रही है। तो बेसिकली इसको शायद थोड़ा प्रेस करेंगे तभी ये हीटिंग जो है स्टार्ट करेगा। अभी थोड़ा वेट करते हैं। हाँ, कुछ भी नहीं हो रहा है, सिर्फ अभी शांति है। लाइट ऑन हो गई बट शांति है। इसको हम एक काम कर देते हैं, अब कर देते हैं इसको सीधा ज़मीन पे रख दिया है। अब थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। अगर मैं बात करूँ, अभी आप देख सकते हैं जो रोड है वो बेसिकली जलने लगी हैं और अभी जो है 800 वोल्टेज तक है। ये एकदम बढ़िया गर्मी अभी, मतलब डिस्टेंस जो अगर मैं बात करूँ ना तो अभी दो से ढाई फीट का डिस्टेंस है और यहाँ तक बढ़िया जो आपको हीटिंग है वो फील हो रही है। तो एक नंबर चीज़ है ये और एकदम बढ़िया भी लग रहा है, छोटा सा है। और अगर मैं इसको कंपेयर करूँ किसी चीज़ के साथ तो ऊपर आप देख सकते हो ये एसी का स्टेबलाइज़र है, इससे बस थोड़ा सा बड़ा साइज़ है इसका और बढ़िया हीटिंग है और आप ये मतलब टेंशन फ्री चीज़ है। और अगर मैं इसको फिर से उठा देता हूँ, ये जैसे जैसे ही हटाया या बच्चे से जैसे अगर मान के चलो कहीं टेढ़ा गिर गया कुछ भी हो गया तो ये अपने आप बंद भी हो जाता है, ऑटो कट हो जाता है, क्योंकि नीचे वाला जो इसका बेस वाला बटन था वो फ्यूज़ था, वो उसने डिस्कनेक्ट कर दिया है। वापस रख देंगे तो ये स्टार्ट हो जाएगा और देख सकते हो इमीडिएटली जो है इसने हीटिंग करनी स्टार्ट कर दी है। बढ़िया चीज़ है भैया, गुड टू गो है, आप खरीद सकते हो इसको। तो दोस्तों इसको जो पर्पज़ था ना इस हीटर को खरीदने का वो ये था कि भैया बच्चे जब कपड़े चेंज कर रहे हो या डायपर चेंज कर रहे हो ना उस टाइम ज़रूरत हो, उस ज़रूरत को ये पूरा करता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख भी पा रहे हो कि अगर ज़्यादा गर्मी नहीं भी चाहिए ना, क्योंकि हमें रूम को हीट करने के लिए नहीं चाहिए था, बस उसी पर्पज़ के लिए चाहिए था, तो बहुत ही काम की चीज़ है ये। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि अभी मैंने एक रोड जो है ऑन रख रखी हुई है उसकी, तो भी जो डिसेंट मतलब एक हीट मिल रही है आपको, मतलब अगर आपको सामने की साइड आप बैठे हो ना तो एक रोड मोर देन सफिशिएंट, आपको दोनों रोड ऑन करने की जरूरत भी नहीं है और कंजप्शन जो इलेक्ट्रिसिटी का होगा वो भी हाफ हो जाएगा। दोस्तों अगर बात चल रही है बिजली कंजप्शन की ना, तो एक घंटे में लगभग ये एक यूनिट जो बिजली कंज्यूम कर लेता है, या एक घंटा दस मिनट में मोटा मोटा कह सकता हूँ। और बाकी भैया ऑलमोस्ट सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दी है। वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट कर देना और लाइक कर देना, और भैया चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता ही है।